मेरा नाम है डॉक्टर नीलं शर्मा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की मोक्सीफलॉकसासीन टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है Moxifloxacin Tablet को कैसे लेना चाहिए और Moxifloxacin Tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Moxifloxacin Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में Moxifloxacin Tablet को लेना recommended नहीं होता है Moxifloxacin Tablet एक antibiotic दवा है Moxifloxacin Tablet का उपयोग शरीर में bacterial infection होने पर किया जाता है जैसे तवचा पर कोई घाव या तवचा पर कोई infection होने पर pneumonia होने पर, फैफरों में infection होने पर, पेट में infection होने पर, दातों या मसूडों में infection होने पर, जोडों या हंडियों में infection होने पर और कान नाक या गले में infection होने पर आपका Dr. Moxifloxacin tablet को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी conditions है जिनमें आपका Dr. Moxifloxacin tablet को लेने की सला दे सकता है। पसंद आ रहा है। तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि Moxifloxacin tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Moxifloxacin tablet की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Moxifloxacin tablet की वज़े से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं। जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, चक्कर आना, मींद न आना, बधजमी, तवचा पर रैशेस, पेट में दर्ब, कब्स और दस्त हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि Moxifloxacin tablet को कैसे लेना recommended होता है। Moxifloxacin tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Moxifloxacin 400 mg tablet को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन Moxifloxacin tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और इंफेक्शन की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको Moxifloxacin tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। आपको Moxifloxacin tablet को उतने समय तक पूरा लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने Moxifloxacin tablet को लेने की सलाह दी है। क्योंकि Moxifloxacin tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इंफेक्शन वापिस आ सकता है। अब हम डिसकस करेंगे कि Moxifloxacin tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडीशन्स में Moxifloxacin tablet को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। Moxifloxacin tablet वाइरल इंफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती है। इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं को तभी लेना चाहिए। जब जरुरत हो बार-बार या बिना जरुरत के एंटिबायोटिक दवाओं को लेने से एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है। और antibiotic resistance होने पर वो antibiotic दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी। और ऐसी स्थिती में infection को ठीक करने के लिए आपके डॉक्तर को दूसरी antibiotic दवा देनी पड़ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को liver या kidney की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। क्योंकि liver और kidney की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में moxifloxacin tablet की dose घटानी पड़ सकती है। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए moxifloxacin tablet का सेवन करना recommended नहीं है। इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को moxifloxacin tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका मोकसिफलॉकसासिन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते है कर दो कि अ और दूर आपकी इनी दो आपका मोझ माझ गर का लगका शगर एंग चालेगAY तो आपका सब्सक्राइब कर दो हम उांटा वें अ पृबंए आपका है इनी जपके आपका